दोस्तों Total solution milan में आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत है। तो दोस्तों आज का वीडियो एक prestige कंपनी का इंडक्शन कुकर के ऊपर है। तो कस्टमर का कहना है दोस्तों इसमें लाइन आने के बाद तुरंत ही बंद हो जाता है और इसका कोई भी स्विच जो है काम नहीं करता है। तो ये देखिए पावर बटन हमने दबा दिया है डिस्प्ले पे लाइन आने के बाद, सारा लाइट एक साथ ग्लो होने के बाद तो ये बिल्कुल बंद हो गया। फिर से हम इसका जो पावर बटन उसको दबाएंगे, फिर से देखिए लाइन आ गया। आप देखिए दूसरा कोई भी बटन काम नहीं करेगा और दबाने से ये बिल्कुल भी ऑन नहीं होगा। तो दोस्तों इसका ही रिपेयर करने की कोशिश करेंगे और सीखेंगे ऐसा प्रॉब्लम आने पे हम कैसे इसको रिपेयर कर सकते हैं। तो इसलिए वीडियो को पूरा देखिए, थोड़ा सा लंबा हो सकता है लेकिन आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल वीडियो होगा। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखते रहिए। और ये देखिए इसका कैबिनेट है निचले वाला, तो यहीं पे देखिए कोई स्पा स्पार्क जैसा आपको दिख रहा है, यहीं पे कुछ कलर बन गया है, मतलब कुछ जल गया है ऐसा लग रहा है। तो हम मेन जो इसका पीसीबी है दोस्तों, इस पीसीबी को देखेंगे तो इसका ऊपरी हिस्सा में कोई भी जला हुआ हमको नहीं दिख रहा है। तो इसका पिछले हिस्से में हम पलट के देखेंगे तो यही पे देखिए दोस्तों जो इसका फॉइल लाइन है, जो डायोड का जो डीसी आउटपुट सप्लाई है, एसी इनपुट है दोस्तों, उसके साथ जो है ये कॉइल का जो कनेक्शन है ये थोड़ा सा शॉर्ट हो गया शायद इसमें किसी कारण से। तो इसमें देखिए ये बिल्कुल आ, काला पड़ गया और फॉइल यहाँ से काट भी गया है। थोड़ा सा जो है कॉइल का एक लेक बाहर हुआ था, थोड़ा सा उसका वायर। तो ये देखिए इसको हम साफ करेंगे, अच्छे से साफ करेंगे। एसी वाला कनेक्शन था दोस्तों, एसी वाला कनेक्शन से जो डीसी निकलता है और कैपेसिटर होके कॉइल होके जाता है, तो वो दोनों कनेक्शन के बीच में ये फ्लैशिंग हुआ है। तो इसमें तो कुछ ना कुछ ख़राब ज़रूर हुआ है दोस्तों, और क्या ख़राब हुआ है हमको ढूंढ के निकालना पड़ेगा। तो अभी तो फ़िलहाल मैं इसका जो अच्छे से साफ कर दिया और जो फॉइल का लाइन है दोस्तों, दोनों लाइन के बीच में हम थोड़ा सा घिस देते कि अगर पीसीबी बोर्ड में अभी भी कुछ मटेरियल या कुछ रह जाता है, सल्फर वगैरह ऐसा कुछ जो कनेक्शन बनाएगा, तो इसलिए हमने घिस दिया है कि वो राफ हो जाए और कनेक्शन ना बने। आप देखिए एक वायर के मदद से जो एक साइड का लाइन थोड़ा सा कट गया था उसको हमने बना दिया है। ये देखिए ऐसे बना के इसको काट देंगे हम वायर को। तो ये देखिए बिल्कुल अभी ऐसे ही है। तो अब इसको हमको चेक करना पड़ेगा।
इसको हम ये देखिए जो पीसीबी बोर्ड जहाँ पे फ्लैश हुआ था नीचे में, आ, नीचे का जो बॉडी था दोस्तों वहीं पे दाग हो, हो गया था, तो वहीं पे भी हम थोड़ा साफ कर देते क्योंकि वहीं पे टच होने के बाद ही इसमें जो है फ्लैशिंग हुआ है। और इसका जो बड़ा बड़ा लेग है दोस्तों आ, कुछ पार्ट्स का है वो कटर के मदद से हम काट देंगे कि नीचे फाइबर में या प्लास्टिक में ना टच हो, तो इसीलिए इसमें देखिए ये कैपेसिटर का लेग है, आईजीबीटी का लेग है, तो जितना भी लेग है दोस्तों उसको हम थोड़ा काट के छोटा कर देते कि नीचे टच ना हो। नीचे अगर टच हो जाता है वहीं पे पानी वगैरह कुछ रहता है या दूसरा कुछ आ, तो उसमें शॉर्ट सर्किट होने की चांस होता है। तो इसको हम अच्छे से देख देख के हम एक एक लेग को काट के एकदम बिल्कुल समान कर देंगे। तो इसमें क्या होगा, हमारा ऐसा प्रॉब्लम नहीं रहेगा, नीचे बॉडी के साथ टच नहीं बनेगा। तो आप देखिए इसको हम एक बार कनेक्शन देके इसका वोल्टेज वगैरह नाप लेंगे। तो ये देखिए देख लेते हैं एक बार कनेक्शन देके। तो ये देखिए इसका फैन तो चल रहा है बिल्कुल। अब एक बार इसका जो डिस्प्ले है दोस्तों, डिस्प्ले हम देखेंगे, डिस्प्ले वाला हिस्सा इसके साथ जोड़ेंगे। जोड़ने के बाद एक बार चला के देखेंगे। तो और एक बार हम कनेक्शन देके देख लेते हैं ये पे फ्लैशिंग वगैरह होता है कि नहीं। तो देखिए दोस्तों जहाँ पे हमने जोड़ा था यहीं पे फ्लैशिंग नहीं हो रहा है। तब अब हम इसका डिस्प्ले को जोड़ेंगे, ये देखिए। तो इसका जो प्रॉब्लम है दोस्तों अगर है कि नहीं हमको पता चल जाएगा। तो डिस्प्ले आईसी को थोड़ा साफ कर लेते हैं और इसका जो पिन है वहीं पे भी हम बोर्ड को पूरा साफ कर लेते। कहीं पे अगर सल्फर वगैरह रहता है तो कभी-कभी इससे भी प्रॉब्लम क्रिएट होता है। तो ये देखिए, तो इसका जो ढक्कन हमने पैनल बोर्ड का इसको साफ कर दिया। अब इसको हम आ, सीरीज 220 वोल्ट में एसी में इसका कनेक्शन बनाएंगे। तो ये देखिए सारा लाइट जो ग्लो हो गया। अब हम पावर बटन को ऑन किया तो ये देखिए फिर से वही प्रॉब्लम चल रहा है जो कि पहले वहाँ पे फॉइल लाइन पे सल्फर जमा हुआ था शॉर्ट सर्किट के कारण, तो उसको हम तो साफ करके बिल्कुल सही कर दिया था। उसका फॉइल लाइन भी थोड़ा सा कट गया था, हमने बना दिया था। तो फिर से वही प्रॉब्लम हो रहा है। तो अभी इसका जो है दोस्तों वोल्टेज को हमको चेक करना है।
तो देखिए इसमें दो सेक्शन होता है, एक जो है पावर सप्लाई सेक्शन और दूसरा है आईजीबीटी सेक्शन। तो हमको पहले पता करना है कौन सा सेक्शन में प्रॉब्लम है, तो इसलिए हम जो है मल्टीमीटर को डीसी मोड में रख दिया। तो आप देखिए जो ब्रिज डायोड है इससे हमको 317 से 320 वोल्ट मिल रहा है। अब आईजीबीटी के कलेक्टर में हमको 320 वोल्ट मिल रहा है, मतलब इसका जो आईजीबीटी सेक्शन है दोस्तों ये बिल्कुल सही है। तो ये देखिए ये रजिस्टर से वोल्टेज ड्रॉप होने के बाद जो इसका प्रोसेसर आईसी में जाता है, जहाँ पे सिग्नल आता है हाई वोल्टेज का और लो वोल्टेज का। तो दोनों ही रजिस्टर बड़ा बड़ा रजिस्टर आप लोगों को दिख रहा है, लगभग वन वाट का, उसमें 820 के का ऐसा कुछ रजिस्टर लगा हुआ रहता है। और अभी जो है दोस्तों ये जो पावर सप्लाई सेक्शन है यहीं पे भी एसी वोल्टेज जो है एक एक जो I N four zero zero seven होता है दोस्तों उससे ड्रॉप होके आता है। और दोस्तों जहाँ पे 18 वोल्ट मिलना चाहिए वहीं पे हमको अभी जो है दोस्तों 12 वोल्ट दिख रहा है। तो मतलब इसका जो पावर सप्लाई सेक्शन है इसमें ही प्रॉब्लम है। इसका जो आईसी है दोस्तों वाइपर 12, तो उसमें ही प्रॉब्लम आ रहा है। तो ये देखिए 300 वोल्ट हमको मेन कैपेसिटर में मिल रहा है। उसके बाद यहीं पे 5 वोल्ट या 9 वोल्ट या 18 वोल्ट हमको मिलना चाहिए दोस्तों। यहीं पे दो ट्रांजिस्टर रहता है, 5 वोल्ट का 9 वोल्ट का, तो वो हमको नहीं मिल रहा है। और इसका जो कॉयल है, जो चॉपर भी बोलते हैं, कोई कोई एस एम पी एस भी बोलते हैं, छोटा सा, वो देखिए, तो उसमें भी हमको वोल्टेज मिलना चाहिए लगभग। ये देखिए इसमें लगभग हमको 12 वोल्ट जो है आउटपुट मिलना चाहिए दोस्तों, 12 वोल्ट और 9 वोल्ट। तो ये देखिए हम चेक करेंगे, बारह बारह वोल्ट नहीं, सॉरी दोस्तों 18 वोल्ट। तो इसमें देखिए 12 वोल्ट ही निकल रहा है, तो 12 वोल्ट निकल रहा है, तो थोड़ा वोल्टेज कम निकल रहा है दोस्तों। और ये देखिए 12 वोल्ट निकल रहा है, कभी-कभी 17 भी दिखाता है। और ये पे देखिए 9 वोल्ट के जगह में 7 वोल्ट निकल रहा है, मतलब थोड़ा सा जो है इसमें हमको पावर कम मिल रहा है दोस्तों। तो इसीलिए पूरा सप्लाई जो है ये पैनल में भेज नहीं पा रहा है, पैनल के लिए 5 वोल्ट ज़रूरी है दोस्तों। तो इसलिए जो है पावर सप्लाई सेक्शन जो है ड्रॉप होता है। तो यहीं पे जो आईसी है दोस्तों, देखिए गौर से देखिए, ये जो आईसी है इसमें वाइपर ट्वेल्व लगा हुआ है, ट्वेल्व ए।
मतलब ट्वेल्व बारह। तो इस आईसी को हम चेंज करेंगे एक बार। चेंज करने के बाद फिर हम इसका वोल्टेज को चेक करके देखेंगे कि सेम आ रहा है या थोड़ा सा आ, जो है ज़्यादा आ रहा है। हमको प्रॉपर जो 18 वोल्ट है दोस्तों वो तो मिलना चाहिए कहीं पे ना कहीं पे। तो वो अगर नहीं मिलेगा तो काम नहीं बनेगा, क्योंकि आईजीबीटी का जो स्विचिंग सेक्शन है दोस्तों वहीं पे पाल्स जो मॉड्यूलेशन सेक्शन है वहीं पे हमको 18 वोल्ट जो है स्टैंड बाई मिलना चाहिए दोस्तों, आ, नहीं तो काम नहीं बनेगा। तो इसलिए ये देखिए हम नया आईसी ले लिया है, तो इस नया आईसी को हम पावर सप्लाई में बैठाएंगे। तो ये देखिए इसका जो लिखा भी यहीं पे है इसका नंबर। तो थोड़ा हमारा तबीयत भी अच्छा नहीं है दोस्तों, थोड़ा सा जुकाम हो गया है हमको, आ, तो इसलिए थोड़ा तकलीफ भी हो रहा है आ, हमको वीडियो बनाने के लिए। तो देखिए इसको हम अच्छे से सोल्ड कर देंगे, जल्दी से इसको सोल्ड कर देंगे इसका जितना भी पिन है। और आईसी को भी बोर्ड में कटिंग बना हुआ है उसको देख के ही बैठाइए, कभी-कभी उल्टा भी होता है, कटिंग एक एक जैसा हो जाता है और उल्टा बैठता है, कभी-कभी वो होता है। तो ये देखिए अभी हम इसका शॉर्ट चेक कर रहे हैं दोस्तों कंटिन्यूटी मोड में रख के। कभी-कभी इसका जो चॉपर रहता है उसका मतलब छोटा वाला जो कॉयल है उसके साथ बड़ा वाला कॉयल का कनेक्शन बन जाता है। पहले ही मैंने एक वीडियो डाला था उसमें भी ऐसा प्रॉब्लम आया था Bajaj I C X seven seven में, तो उसी को हम चेक कर रहा था। तो अभी तो बिल्कुल कॉयल सही दिखा हमको। तो थोड़ा सा हम इसको साफ कर लेंगे अच्छे से। जितना भी साफ सफाई करके आप काम करो उतना ही अच्छा होता है दोस्तों, क्योंकि उसमें बोर्ड एकदम चकाचक रहता है, कोई भी शॉर्ट सर्किट का चांस नहीं रहता है और प्रॉब्लम भी नहीं आता है दोस्तों, कम प्रॉब्लम आता है। तो ये देखिए दोस्तों हमारा जो वोल्टेज है 18 वोल्ट जो मैंने बोला था, एक वोल्ट इधर उधर हो सकता है मल्टीमीटर के कारण से, तो वो भी हो सकता है, लेकिन वो प्रॉपर मिल रहा है दोस्तों। तो ये देखिए 9 वोल्ट मिल रहा है, जो 8 वोल्ट 9 वोल्ट दिखा रहा है, 9 वोल्ट जहाँ पे आ, मिलना चाहिए। और ये देखिए 18 वोल्ट भी हमको मिल रहा है जो ड्राइवर ट्रांसफार्मर में जो ट्रांसफार्मर था। और ये देखिए तो हमारा जो अठारह वोल्ट अठारह वोल्ट जो है वो बन रहा है, 9 वोल्ट भी बन रहा है और इसका 5 वोल्ट भी बन रहा है। तो अब हम इसको जल्दी से सेट कर देते और देने के बाद हम पैनल को लगा के फिर से इंडक्शन को ऑन करके देखेंगे दोस्तों। हमारा इंडक्शन अभी तो चलना चाहिए, अभी जो है पूरा सेक्शन सही है। ये देखिए पावर बटन हमने दबा दिया है और ये देखिए हमने कनेक्शन भी दे दिया है, डिस्प्ले में आ रहा है, अभी ई जीरो आ रहा है दोस्तों, ये देखिए ई जीरो आ रहा है। तब हम इसके ऊपर एक पॉट बैठा देते तो फिर से इसको हम कनेक्शन देंगे। इसमें थोड़ा पानी भी डाल देते। इसको अभी ऑन करके देखेंगे तो गर्म होना चाहिए, अगर नहीं होता है तो फिर से इसको खोल के हम चेक करेंगे, कहीं पे ना कहीं पे थोड़ा सा भूल हो सकता है, आ, तो वो चेक करने के बाद ही हमको पता चलेगा। तो ये देखिए हमारा जो कनेक्शन हमने दे दिया है, तो ये देखिए अभी जो है हमारा इंडक्शन में पानी गर्म हो रहा है। और यहीं पे दोस्तों कुछ लिखा है, डिस्प्ले काटा है कि पता नहीं, इसमें सी यू ऐसा कुछ लिखा है, तो इसका जो मतलब है दोस्तों ये भी हमको पता नहीं है, सी यू सी यू का मतलब। तो आप लोगों को अगर पता है तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में हमको कमेंट करके बताइएगा, इसका मतलब हमको पता नहीं। तो ये देखिए हमारा जो ये पानी गर्म हो रहा है, अच्छे से हो रहा है, और थोड़ा ज़्यादा करके भी देखेंगे, कम करके भी देखेंगे इसका जो वाट को, तो बहुत ही अच्छे से हो रहा है। ये देखिए कम करके भी हो रहा है, ज़्यादा करके भी हो रहा है। तो हमारा जो दोस्तों इंडक्शन में प्रॉब्लम था, पावर बटन ऑन करने से बंद हो जाता है तुरंत ही, जो कस्टमर ने बताया था, तो इसका जो हमने चेक किया बारी बारी में, तो इसका पावर सप्लाई का प्रॉब्लम निकला, तो उसको हमने रिपेयर कर दिया। तो okay, thank you watching my video.